नमस्कार दोस्तों, मैं सुनी गौतम gauttam concept पर आपका स्वागत करता हूं। और साथियों, आज हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट होने जा रहा है। फ्रेंड्स, हमारा टॉपिक है आखिर 15 अगस्त को ही स्वतंत्रता दिवस क्यों मनाते हैं, इसका क्या कारण है, क्या रहस्य है। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि टाइम पर आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथियों, कई बार हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि जो हम independence day मनाते हैं, स्वतंत्रता दिवस, वो 15 अगस्त को ही क्यों मनाते हैं, कोई और तारीख क्यों नहीं थी आज़ादी की? तो साथियों, मैं बताता हूँ इसका कारण क्या था। देखिए, जब देश आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, उस समय तत्कालीन वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन, जिनको ब्रिटिश संसद ने किसकी जिम्मेदारी दी थी? सत्ता हस्तांतरण की। सत्ता हस्तांतरण की जिम्मेवारी लॉर्ड माउंटबेटन के ऊपर ही थी। अब दोस्तों हुआ क्या, जो आज़ादी की तारीख रखी गई थी वो रखी गई थी जून 1948 को, जून 1948 को। लेकिन फ्रेंड्स, जो जिन्ना थे उन्होंने एक अलग देश की डिमांड की, पाकिस्तान की डिमांड की। ठीक है, उन्होंने कहा कि हमें भारत के साथ नहीं रहना, हमें एक अलग देश चाहिए। इसी वजह से दोस्तों हुआ क्या, देश में दंगे होने स्टार्ट हो गए, सांप्रदायिक दंगे होने स्टार्ट हो गए और दोस्तों इसमें कई लोग मारे गए और जख्मी हुए। हालात ऐसे बन गए दोस्तों कि लॉर्ड माउंटबेटन के पास 1948 तक का समय ही नहीं बचा। तो दोस्तों उन्होंने निर्धारित किया कि भारत को आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में ही दी जाएगी। अब उनको उन्नीस सौ सैंतालीस में एक डेट चुननी थी जिसमें उन्होंने भारत को आज़ादी देनी थी या सत्ता का हस्तांतरण करना था। तो फ्रेंड्स, उन्होंने चुना 15 अगस्त। उसके पीछे का कारण दोस्तों ये है कि 15 अगस्त 1945 को, 15 अगस्त 1945 को जो जापानी आर्मी थी उन्होंने ब्रिटिश आर्मी के सामने सरेंडर किया था, जब सेकंड वर्ल्ड वॉर चला हुआ था 15 अगस्त 1945 को। तो दोस्तों उस समय लॉर्ड माउंटबेटन ब्रिटिश सेना के अंदर कमांडर थे। ठीक है दोस्तों, ब्रिटिश सेना के अंदर वो कमांडर थे लॉर्ड माउंटबेटन। और दोस्तों इसी वजह से 15 अगस्त उनके लिए खास था, क्योंकि इस दिन जापानी सेना ने ब्रिटिश सेना के सामने सरेंडर किया था, इसलिए उन्होंने 15 अगस्त का दिन चुना भारत को आज़ादी देने के लिए। और अंततः हमें अनेक वर्षों के संघर्ष के बाद दोस्तों 15 अगस्त को आज़ादी मिल ही गई। तो दोस्तों यही कारण था 15 अगस्त को भारत को आज़ादी देने के लिए। तो साथियों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.